दोस्तों आज एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ में मुझे डिस्कस करनी है। चैनल को लेकर कुछ समस्याएं हो चुकी हैं यार, थोड़ी देर में आपको बताऊंगा आखिरकार वो सारे के सारे जो इश्यूज है वो क्या हैं। फिलहाल के लिए हम लोग अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। So hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of twelfth of December 2023। तो गाइस आज है तारीख 12 दिसंबर 2023 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट न्यूज़पेपर को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले टेलीग्राम पर जाना, वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education UPSC, आपको ये टेलीग्राम चैनल मिलेगा। यहां से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और आपको पता होगा हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है कंबलकोंडा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को कहां पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2014 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन में अग्नि फोर मिसाइल के रेफरेंस में आपके सामने तीन स्टेटमेंट्स हैं, बताना इन तीनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि अग्नि फोर मिसाइल एक सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। सेकंड बोलता है कि ये एक fuelled by liquid propellant missile आपको देखने को मिलेगी, यानी कि इसको सपोर्ट मिलता है लिक्विड प्रोपेलेंट की वजह से। थर्ड स्टेटमेंट बोलता है दोस्तों कि ये जो मिसाइल है ये लगभग वन टन न्यूक्लियर वॉरहेड्स को 7500 किलोमीटर तक डिलीवर कर सकता है। तो बताओ तीनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option number A one only, B two and three only, C one and three only, या फिर डी तीनों के तीनों सही हैं। तो इसका आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन करना है, एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूं। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं। और अपने सेशन की शुरुआत करने से पहले देखो, आपको पता होगा हमारे चैनल पर ऑलरेडी एक कॉपीराइट स्ट्राइक आ चुका है, ठीक है। दो अगस्त का वीडियो था, उस पर अभी थोड़े दिनों पहले The Hindu वालों ने कॉपीराइट स्ट्राइक दिया। उसके पीछे का रीज़न क्या है कि दोस्तों हम लोग क्या कर रहे थे ना कि 19 सितंबर से पहले जितना भी हमारा दो साल का डिस्कशन हुआ हुआ है न्यूज़पेपर का, वो सब हम लोगों ने डायरेक्टली न्यूज़पेपर का यूज़ करके किया है, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। अब हुआ क्या है कि The Hindu ने ये बोला है कि आप डायरेक्ट न्यूज़पेपर का यूज़ नहीं कर सकते, ये कॉपीराइट वायलेशन है। और आप देख पाओगे ये कॉपीराइट स्ट्राइक आ चुका है और The Hindu ग्रुप ने दोस्तों ये कॉपीराइट दिया है, ठीक है। और आपको पता है जो चैनल है उसको ख़त्म होने में केवल तीन स्ट्राइक चाहिए होती है, और ये तीन आपको दिख रहा होगा, तीन में से एक जो है वो ऑलरेडी यहाँ पे आ चुकी है। और वो जो दो अगस्त के वीडियो पर स्ट्राइक आई है, पुराने वीडियो पर आई है, वो रिमूव भी हो चुका है हमारे चैनल से।
अब दोस्तों यहाँ पे मुद्दा यह है कि ये थोड़े दिनों पहले की बात थी, हम लोगों ने थोड़ा बहुत अपने आप को शिफ्ट किया दूसरे पैटर्न के ऊपर में। वहाँ पर भी मैं आर्टिकल्स यूज़ कर रहा था, जैसा आप कल वाला The Hindu का वीडियो देख सकते हो, परसों वाला देख सकते हो। तो पिछले यहाँ पर कुछ दिनों से हम लोग दूसरे पैटर्न पर चल रहे थे, थोड़ा अपने आप से पीडीएफ बना रहे थे। उसको लेकर भी मेरे पास में मॉर्निंग में वार्निंग आती है, ठीक है, कि हम लोग यहाँ पे ऐसे भी यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि वो भी डायरेक्टली वॉयलेशन के तौर पर ही दिखाया जा रहा है। मतलब ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे वो भी हम न्यूज़पेपर यूज़ कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एक और वार्निंग जब मॉर्निंग मैंने देखी यार, बड़ा दिमाग ख़राब हुआ कि मतलब अब तो यार हमने चेंज कर दिया है और बिल्कुल अलग है, लग ही नहीं रहा कि हम लोग उस पैटर्न से चल रहे हैं जैसे पहले चल रहे थे। और यूट्यूब पर यार सभी लोग वही पैटर्न अपना रहे हैं। यूट्यूब पे इतने सारे चैनल्स आपको देखने को मिलेंगे जो कि डायरेक्टली न्यूज़पेपर का यूज़ कर रहे हैं। हमारे पीछे पड़े हुए हैं यार, पता नहीं क्यों क्या हो गया, समझ में नहीं आ रहा। ठीक है, अब तो दोस्तों यहाँ पे कोई बात नहीं, प्रॉब्लम आती रहेंगी, हमें प्रॉब्लम से निपटना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पीडीएफ वगैरह रेडी कर लिया, पीपीटी रेडी कर लिया है। तो इस पीपीटी के ऊपर हम लोग पूरा का पूरा डिस्कशन करने वाले हैं। तो कोई भी प्रॉब्लम आती रहेगी, डोंट वरी, कोशिश करूंगा मैं यार उस प्रॉब्लम से थोड़ा बच जाएं। अभी थोड़े दिनों पहले ये ऑलरेडी हम प्रॉब्लम फेस कर चुके हैं, एक स्ट्राइक ऑलरेडी चैनल पर पड़ा है, एक वार्निंग आ चुकी है, और अगर अभी यहाँ पे हम लोग वापस उसी पैटर्न पर चलते हैं तो सेकंड स्ट्राइक और अकाउंट में ऐड हो जाएगा, जो कि अगेन एक बहुत बड़ा मतलब रिस्क हो जाएगा। ठीक है, मतलब यह है यार बहुत मेहनत करके यहाँ तक पहुँच पाए हैं। अभी हमारे 5 लाख सब्सक्राइबर्स भी नहीं हुए हैं, पहुँचने वाले हैं। ये चैनल ऐसा नहीं है कि यहाँ पे मतलब कि कोई इधर उधर करके प्रमोशन किसी से करवाया है और ऐसे ऐसे स्टार्ट किया है, नहीं। ज़ीरो सब्सक्राइबर से लेकर मैं इस चैनल को देख रहा हूँ 1 2 3 ऐसे ऐसे करके यहाँ पर धीरे धीरे करके इसमें ऐड होते हुए चले हैं सभी लोग। और आज हमारी ये फैमिली 4,73,000 के आसपास हो चुकी है, जो कि मैंने कभी पहले सोचा भी नहीं था कि हाँ इतना बड़ा एक्सपैंड हो जाएगा चैनल। हम The Hindu के मामले में एक one of the top channel होंगे पूरे यूट्यूब के ऊपर में। ठीक है, इतना मोस्ट व्यूड यहाँ पे आप कह सकते हो कि यह चैनल माना जाएगा The Hindu के मामले में। लेकिन पिछले कुछ दिनों पहले यार पता नहीं क्या हुआ है, क्या इशू की वजह से हुआ है, समझ में नहीं आ रहा। उसकी बाद ना चैनल थोड़ा सा लड़खड़ा सा गया है, मतलब कि थोड़ा जो व्यूअरशिप वगैरह है वो भी डाउन जा चुकी है। कोई बात नहीं, वो मैटर करता है अब हर चीज़ के ऊपर में। तो मेरी कोशिश है यार कि मैं वापस से चीज़ों को जैसे हम चल रहे थे वैसे ही करूँ। और ये जो हमारा पीपीटी बेस्ड डिस्कशन है, आई होप आप सभी लोग इसको सपोर्ट करोगे जैसे मुझे पहले भी आप लोग सपोर्ट करते हुए आए हो, यानी कि इस चैनल को वैसे ही सपोर्ट मिलता रहेगा, मैं आशा करता हूँ। तो इसका मतलब न्यूज़पेपर यूज़ नहीं करेंगे, न्यूज़पेपर तो हम पहले भी यूज़ नहीं कर रहे थे, सिंपल सी बात है, लेकिन आर्टिकल यूज़ कर रहे थे फॉर एग्जांपल इस तरीके से। तो आपको डिस्कशन में 1% की कमी नहीं लगेगी। जैसे पहले मैं 100% अपना दे रहा था और आज भी यहाँ पर मैं अपना 200% दूंगा, डोंट वरी। ठीक है, इवन यहाँ पे जैसे मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, बीच में मैंने ये कोशिश की थी, इस पे, इस पैटर्न में ना एक फ्री हैंड मिल जाता है, मैं आपको और ज़्यादा बेहतर डिस्कशन दे सकता हूँ और ज़्यादा जो चीज़ें हैं, जो क्वालिटी है उसके अंदर मैं ऐड कर सकता हूँ। ठीक है, तो एक इम्प्रूवमेंट होगा आने वाले समय पर धीरे धीरे करके। बस ये जब मतलब मैं रेडी नहीं था इस चीज़ के लिए, जब मॉर्निंग मैंने उठ के जब ये वार्निंग देखी यार, तो मुझे मतलब एकदम से इस पैटर्न के ऊपर आना पड़ा अचानक से, तो आज थोड़ा टाइम भी लग गया इसके अंदर।
कल से और फिर उसके बाद आगे के समय के लिए थोड़ा थोड़ा यहाँ पर जो चीज़ें वो मैनेज होती हुई चली जाएंगी। ठीक है, चलिए अब आते हैं हम लोग अपने थंबनेल वाले आर्टिकल पर। आज का थंबनेल का आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। कई सारे लोग कल ही अनुमान लगा चुके थे कि सर का कल थंबनेल आर्टिकल 370 को लेकर बनेगा। कल के कमेंट पड़े हुए हैं, मैंने देखे थे। तो एक इंपॉर्टेंट इशू बना हुआ है कि आपको पता होगा कल पूरे दिन भर बहुत सारे जो न्यूज़ न्यूज़ मीडिया हैं वो यहाँ पर चर्चा कर रहे थे। इवन यहाँ पे वर्ल्ड मीडिया चर्चा कर रहा था, दुनिया भर के न्यूज़ आर्टिकल्स यहाँ पे इसको लेकर पब्लिश हो रहे थे। आज का हमारा पूरा अखबार इसी आर्टिकल को लेकर भरा हुआ है। पेज नंबर वन पर यह आर्टिकल प्रेजेंट है, फिर पेज नंबर 12, 13, 8, उसके बाद में यहाँ पर 15, ऐसे आपको सभी पेज नंबर्स में आपको कहीं ना कहीं इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। क्यों है ये इतना टॉपिक इंपॉर्टेंट, मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों पहले हम ये समझते हैं कि 2019 के अंदर में क्या हुआ था। 2019 में आपको पता होगा अगस्त के महीने में जो आर्टिकल 370 है इसको सरकार ने अब्रोगेट कर दिया। ठीक है, अब आर्टिकल 370 को हटा दिया, यानी आर्टिकल 370 को हटाया तो उसके बाद में दोस्तों क्या होता है, बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट भी होता है हमारे देश भर में। जम्मू एंड कश्मीर बहुत प्रोटेस्ट होता है, लंबे समय से यहाँ पे आप कह सकते हो इंटरनेट वगैरह सब कुछ बंद रहता है, है ना। मतलब आप कह सकते हो पूरी बंद जैसी जो सिचुएशन है वो वहाँ पर फेस की गई है लोगों के थ्रू। तो आर्टिकल 370 बहुत बड़ा मुद्दा था 2019 में, 2020 में बहुत चर्चाएं हुई, इवन आज हम 2023 में भी इसका डिस्कशन कर रहे हैं। ठीक है, तो हुआ क्या, अब सरकार ने जब आर्टिकल 370 हटाया तो इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट के अंदर में दोस्तों 23 पिटीशंस को फाइल किया गया और उन पिटीशंस को फाइल करते हुए सुप्रीम कोर्ट से यह बोला गया कि जो ये आर्टिकल 370 है इसको वापस लेकर आओ, वापस से यहाँ पर जो जम्मू एंड कश्मीर है उसके पास में जो राइट्स थे वो राइट्स वापस से दिए जाएं। कहोगे राइट्स? हाँ, क्योंकि दोस्तों आर्टिकल 370 के तहत जम्मू एंड कश्मीर के पास में बहुत सारे अलग से अधिकार मिल रहे थे। ठीक है, अलग से अधिकार क्या मिल रहे थे, आप ये देखो कि जम्मू एंड कश्मीर वैसे तो पूरा भारत का हिस्सा है, लेकिन आर्टिकल 370 की वजह से इनके पास में अपना अलग फ्लैग था। ये आप देख पाओगे जो फ्लैग दिख रहा है जम्मू एंड कश्मीर का फ्लैग हुआ करता था, यानी 2019 से पहले इनका खुद का झंडा था। ठीक है, और इतना ही नहीं, इनका खुद का संविधान था, जम्मू एंड कश्मीर का पूरा कॉन्स्टिट्यूशन आपको ये दिख रहा होगा। ये 2019 से पहले की बात बता रहा हूँ। तो ये सारी पावर्स कहाँ से मिल रही थी? ये आर्टिकल 370 से मिल रही थी, क्योंकि आर्टिकल 370 से जम्मू एंड कश्मीर की, क्योंकि उस समय पर वो स्टेट हुआ करता था, ठीक है, राज्य हुआ करता था, है ना। अब आर्टिकल 370 हटाने के बाद में उसका जो स्टेट का दर्जा है वो खत्म कर दिया गया, स्टेट से हटा के उसको यूनियन टेरिटरी बना दिया गया। जम्मू एंड कश्मीर एक यूनियन टेरिटरी बन गई, लद्दाख दूसरी यूनियन टेरिटरी बन गई। समझ गए? अब होता क्या है कि इसी आर्टिकल 370 से दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर की उस समय पर जो सरकार हुआ करती थी, स्टेट गवर्नमेंट जो हुआ करती थी, उनको बहुत ज़्यादा पावर्स थी। ठीक है, यानी वो अपने हिसाब से, मान लो कोई सरकार यहाँ पे हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट कोई चीज़ लाने की कोशिश कर रही है तो वो यहाँ पे इंप्लीमेंट कर रही है, तो उसमें यहाँ पर इनका एक अलग ही रोल था। जम्मू एंड कश्मीर की सरकार चाहे तो उसको इंप्लीमेंट करे, चाहे तो ना करे।
ठीक है, तो इनके पास में आप कह सकते हो चीज़ों को अप्रूव करने की पावर थी, लेकिन कुछ चीज़ों को छोड़कर, जैसे डिफेंस का कोई मामला है तो वो सब पे लागू होगा, फॉरेन अफेयर का कोई इशू है, फाइनेंस का कोई इशू है या कम्युनिकेशन का कोई इशू है तो वो सब पर लागू होगा। उसके अलावा ये जम्मू एंड कश्मीर की जो स्टेट गवर्नमेंट है ये खुद से सारे डिसीजंस ले सकती थी, ये बहुत ज़्यादा स्पेशल पावर्स इनको दी गई थी, समझ गए। बाकी मैंने आपको बताया ये सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, फ्लैग वगैरह ये सब कुछ इनके पास में हुआ करता था। अब होता क्या है कि दोस्तों इसी आर्टिकल 370 को सरकार ने जब 2019 में हटाया तो इससे यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ। प्रोटेस्ट होने के पास में बाद में सुप्रीम कोर्ट के पास में ये केस गया। अब सुप्रीम कोर्ट ने कल के दिन दोस्तों इस केस की सुनवाई की है और इस केस की सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के इस डिसीजन को सपोर्ट किया है। बोला है कि देखो बिल्कुल संवैधानिक तौर से ही, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल ही और हर एक तरीके से यहाँ पर सरकार ने सही तरीका यूज़ करके आर्टिकल 370 को हटाया है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी मेंशन किया है कि अगर हम लोग अपने हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट के बेसिस पर देखें तो ये क्लियर है कि जो आर्टिकल 370 है वो केवल एक टेम्पररी प्रोविजन था, वॉर की वजह से लेकर आया गया था, ठीक है, एक टेम्पररी प्रोविजन था, परमानेंट नहीं था, तो इनको हटना था। तो यहाँ पे सरकार के सपोर्ट में दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का ये जो डिसीजन है वो जाता हुआ नजर आया है। तो भैया अब तो आर्टिकल 370 गया, खत्म। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का भी वर्डिक्ट आ चुका है, अब इसको कोई नहीं बदल सकता। अब होता क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने यहीं पर एक बात और बोली कि भैया ठीक है चलो यहाँ पर हमने अब क्या कर दिया, जम्मू एंड कश्मीर को सपोर्ट किया, लद्दाख को, मतलब ये सब हमने एक सपोर्ट दिखाया, आर्टिकल 370 को हटाने को सपोर्ट किया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये भी बोला कि भाई जल्द से जल्द इनको स्टेट बना दिया जाए, वापस से राज्य बना दिया जाए और राज्य बनाकर यहाँ पर प्रॉपर इलेक्शंस होने चाहिए। ये आप देख पाओगे यहाँ पे मांग की है जम्मू एंड कश्मीर का जो स्टेटहुड है इसको वापस से लेकर आओ और अगले साल यानी 30 सितंबर 2024 तक इलेक्शंस होने चाहिए, ऐसी बात यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने मेंशन की है। तो पॉसिबिलिटी है नेक्स्ट ईयर जो हमारे जो इलेक्शंस है वो यहाँ पर हो जाएंगे, समझ गए। अब इससे क्या हो रहा है, जम्मू एंड कश्मीर की जो वहाँ की लोकल पार्टीज़ हैं, कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जम्मू एंड कश्मीर में, वो काफ़ी नाराज़ हैं सुप्रीम कोर्ट के इस डिसीजन से, ठीक है, और उनका कहना यह है कि ये डिसीजन सही नहीं है सुप्रीम कोर्ट का। अब ऑब्वियसली बात है कई सारे लोग जो हैं वो मतलब जो आप कह सकते हो सपोर्ट कर रहे थे आर्टिकल 370 को, वो नाराज़गी दिखाएंगे, अपना डिसअपॉइंटमेंट दिखाएंगे। और इवन यहाँ पे हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं पाकिस्तान के रिएक्शन का कि पाकिस्तान क्या बोलेगा, क्योंकि पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा मुद्दा उठाया था आर्टिकल 370 का, हर जगह पर ओआईसी की मीटिंग हर जगह पर उसने यही मैटर उठाया कि भाई भारत ने आर्टिकल 370 हटा दिया है, ये गलत है, आर्टिकल 370 को वापस लेकर आया जाए, इस तरह की मांग यहाँ पर की गई थी। लेकिन ये सब कुछ बदल चुका है कल के सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट के साथ में। और बता दूं ये कोई छोटा मोटा जजमेंट नहीं था दोस्तों, 5 जज बैठे थे, 5 जज की बेंच ने ये पूरा का पूरा जो डिसीजन है वो लिया है और इसको रिमूव कर दिया है, ठीक है, बात क्लियर हो गई। उसके साथ साथ यहाँ पे अगर आप लोग एक चीज़ और देखोगे, मैं आपको ये दिखाता हूँ, एक आध आर्टिकल आपको नजर आएगा आज के न्यूज़पेपर में कि पाकिस्तान का छोटा सा रिएक्शन देखने को तो मिला। पाकिस्तान ने बोला है कि सुप्रीम कोर्ट का जो ये वर्डिक्ट है इसकी कोई लीगल वैल्यू नहीं है।
ठीक है, इनका कहना यह है कि जो ये कश्मीरीज हैं, ठीक है, इनके पास में राइट है सेल्फ डिटर्मिनेशन का, तो आर्टिकल 370 को नहीं हटाना चाहिए था, आर्टिकल 370 एज इट इज़ रहना चाहिए था। सुप्रीम कोर्ट का यह डिसीजन गलत है, इंटरनेशनल लॉ के हिसाब से यहाँ पे गलत है। तो पाकिस्तान अब यहाँ पर बोलना स्टार्ट करेगा, ये ऑब्वियस ही बात है, कहेगा यहाँ पे कह भी रहा है कि इंडिया का जो ये एक्शन है यूनिलेटरल है, इलीगल एक्शन है, इंडिया ने यहाँ पर सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस के खिलाफ, इंटरनेशनल लॉ के खिलाफ में जाकर इस चीज़ को अपनाया है। तो ये हम लोग एक्सपेक्ट करेंगे पाकिस्तान की साइड से स्टेटमेंट आएगा। बाकी हम चाइना की साइड से भी देख सकते हैं, कई सारे स्टेटमेंट्स आ आ सकते हैं, क्योंकि चाइना भी यहाँ पर आर्टिकल 370 को सपोर्ट करता हुआ नजर आता है। ऐसे हमने आर्टिकल 35 ए के साथ में भी ये चीज़ें की थी, क्योंकि दोस्तों हो क्या रहा था उस समय पर, ये हुआ करता था, यानी कि 2019 से पहले, कि जैसे जम्मू एंड कश्मीर का ये पूरा पर्टिकुलर रीजन जो हुआ करता था ना, यहाँ पर बाकी जो इंडिया के लोग हैं वो जाकर ज़मीन नहीं खरीद सकते थे, ज़मीन को परचेज नहीं कर सकते थे। लेकिन अब यहाँ पर आर्टिकल 35 ए के साथ में भी ऐसे ही किया गया, जिसके बाद बदलाव के बाद में दोस्तों क्या है कि अब जो बाकी इंडिया के जो लोग आपको देखने को मिलेंगे वो जम्मू एंड कश्मीर में जाकर लैंड वगैरह परचेज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे के सारे बदलाव हुए हैं 2019 के बाद में। तो उसी को लेकर ये पूरा आर्टिकल था, सुप्रीम कोर्ट का सपोर्ट मिला, जिसको लेकर बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स पब्लिश हुए, वो सब कुछ हमने यहाँ पर डिस्कस किया। आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल इंपॉर्टेंट होने वाला है जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, स्पेशली गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड इंटरवेंशंस के पर्सपेक्टिव से। हुआ क्या है, यहाँ पर बात की जा रही है रायथू स्कीम के बारे में, रायथू बंधु स्कीम। इस स्कीम का मेन पर्पस क्या है, तेलंगाना के जो फार्मर्स हैं इनको सपोर्ट करना। तो अभी यहाँ पे आपको पता है रिसेंटली तेलंगाना के अंदर में इलेक्शंस हुए हैं, कांग्रेस सरकार आ चुकी है, तो वहाँ के जो नए मुख्यमंत्री बने हैं जिनका नाम है रेवंत रेड्डी, तो ए रेवंत रेड्डी ने यहाँ पर बोल दिया है हमारे जो फाइनेंस और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से उनसे कि भाई स्टार्ट करो अब यहाँ पर इस पर्टिकुलर स्कीम को इंप्लीमेंट करना। ये जो रायतू बंधु स्कीम है दोस्तों, इसको यहाँ पर यूज़ करके जो फार्मर के अकाउंट है उसमें यहाँ पे मनी ट्रांसफ़र किया जाएगा, तो उस चीज़ की शुरुआत की जाए, ऐसा यहाँ पर इनका कहना है। अभी मैं आपको थोड़ा और डिटेलिंग्स बताता हूँ जो कि थोड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे आपने ये समझना होगा कि आखिरकार ये रायतू बंधु स्कीम है क्या, क्योंकि ये जो आर्टिकल है ये तो न्यूज़ में आ गया, एग्जामिनेशन में आपसे यह नहीं पूछा जाएगा। ठीक है, आपसे एग्जामिनेशन में अगर कुछ पूछा गया तो उसका बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन पूछा जाएगा कि भाई ये जो स्कीम है एग्जैक्टली है क्या। जैसे मैं आपको डेली बेसिस पर बैकग्राउंड डेटा प्रोवाइड करवाता हूँ, तो वो डेटा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। वो सारी चीज़ें यहाँ पे इंक्लूड की गई हैं, तो आप परेशान ना होना कि हमारा न्यूज़पेपर कवर नहीं हो रहा है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। 100% जैसे पहले कवरेज था उससे भी ज़्यादा, कई गुना ज़्यादा बेहतर कवरेज मिलेगा। तो रायतू बंधु स्कीम को हम लोग एक तरीके से फार्मर्स इन्वेस्टमेंट सपोर्ट स्कीम के नाम से भी जानते हैं। एक ऐसा प्रोग्राम है जो कि फार्मर्स के कल्याण के लिए बनाया गया है। इस प्रोग्राम को स्टार्ट किया था तेलंगाना की सरकार ने साल 2018 में। इस पर्टिकुलर स्कीम का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या है, वो यह है कि हमारे फार्मर्स को इनिशियली कुछ यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की जब ज़रूरत पड़ती है तो उसमें सपोर्ट करना, उनको कैश प्रोवाइड करवाना।
ठीक है, और साथ ही साथ में इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये भी है कि ये इंश्योर करना कि जो हमारे फार्मर्स हैं वो किसी के डेट ट्रैप के जाल में ना फंस पाएँ, उधारी के जाल में ना फंस पाएँ। आपको पता होगा ना, फार्मर्स इधर उधर से उधार ले लेते हैं बहुत ज़्यादा ब्याज पर, फिर उसमें ही दब जाते हैं, उसमें ही फंस जाते हैं, तो वो ना हो सके उनके साथ। ठीक है, अब हो क्या रहा है, इसमें कितना सपोर्ट मिल रहा है? तो दोस्तों इस स्कीम के अंदर में कुछ फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करवाया जाएगा पाँच हज़ार रुपये का, पाँच हज़ार रुपये पर एकड़ पर फार्मर। ठीक है, एक किसान को अपने एक एकड़ की ज़मीन के लिए सरकार, वहाँ की सरकार, तेलंगाना की सरकार पाँच हज़ार रुपये देगी उनके हर सीज़न में, और ये पैसा सीधा यहाँ पे उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। ठीक है, ये बात आपने ध्यान में रखना है। अब दोस्तों ये जो पैसा इनके पास में आएगा उस पैसे का ये करेंगे क्या? उससे यहाँ पर अपनी फसल बोने के लिए जो बीज है या खाद हो गया, फर्टिलाइज़र हो गया, पेस्टिसाइड हो गई, लेबर हो गया, ठीक है, या दूसरे इन्वेस्टमेंट करने अपने फील्ड के अंदर में, तो वो सारा का सारा खर्चा इन पैसों से कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पर आप कह सकते हो। तो इसलिए अमाउंट इनको दिया जा रहा है। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। तो ये जो स्कीम है ये सभी रेसिडेंट फार्मर्स के लिए अवेलेबल है, यानी कि वो किसान जिनके पास में वहाँ पर अपनी ज़मीन है। ठीक है, तो जो फार्मर्स उस लैंड को कल्टीवेट कर रहे हैं फॉरेस्ट में, ज़्यादातर यहाँ पे शेड्यूल ट्राइब कम्युनिटी से आ रहे हैं। ठीक है, जिनके पास में यहाँ पे अगर रिकॉर्ड ऑफ फॉरेस्ट राइट का डॉक्यूमेंट होगा तो ये भी एलिजिबल हैं, ये लोग भी एलिजिबल हैं, जो कि यहाँ पर इस स्कीम के तहत में कवर किए जाएंगे, इनको भी अमाउंट दिया जाएगा। ये जो स्कीम है पर्टिकुलर, ये हमारे देश की पहली direct farmer investment support scheme है दोस्तों। ठीक है, क्योंकि 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी, डायरेक्टली यहाँ पर कैश जो है वो फार्मर्स के अकाउंट में पे किया जा रहा है। तो इसकी एलिजिबिलिटी क्या था ये मैंने आपको बता दिया। I hope आपको ये जो क्लैरिटी वो मिल चुकी है। आगे आते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको बता देता हूँ। अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में एक बढ़िया मौका है, बढ़िया चांस इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर डेली करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। देखो यहाँ पर आप देख पाओगे जैसे हमने ये आर्टिकल डिस्कस किया, अब इस आर्टिकल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है ये सारी चीज़ें। अब इस पीडीएफ का आप लेंथ देखोगे तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन यूट्यूब है ऑब्वियसली बात है, तो यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो अच्छे से प्रेजेंटेबल होनी चाहिए। ठीक है, तो उसको प्रेजेंट करने के लिए इस तरीके का डिस्कशन होता है। अब इसमें से आपने लिखना हो, नोट्स बनाना हो तो उसकी परेशानी होती है दोस्तों। तो ये क्लास के, यानी जो पूरा क्लास चल रहा है, इसके जितने भी ई नोट्स हैं, डिजिटल नोट्स हैं, वो आपको एक पीडीएफ के अंदर में कंपाइल करके दिए जाते हैं। वो जो पीडीएफ है वो प्रिंटेबल फॉर्म का होता है, इसका तो आप प्रिंट आउट भी नहीं निकलवा सकते, उसका आप प्रिंट आउट वगैरह सब निकलवा सकते हो। ठीक है, और वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होता है, तो आपको वहाँ पर एक बहुत बड़ा सपोर्ट मिल जाता है। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पर ये जो पीडीएफ आपको मिलेगा ये सब एक ग्रुप में सिक्योर होता है। आप बार बार क्या कर सकते हो, आराम से अपने पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, पढ़ सकते, डिलीट कर सकते हो, क्योंकि सारा कंटेंट आपका सिक्योर है, तो आपको स्टोरेज का कोई इशू नहीं करना है। इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए करना क्या है दोस्तों, जो अमाउंट है वो बहुत ही मिनिमम आपसे चार्ज किया जाता है, just four nine nine for the life time access. ठीक है, या फिर जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप चार सौ निन्यानवे का पेमेंट करके इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हो। ठीक है, और गारंटी है आपको कुछ दिन में लगेगा कि यार मेरा तो अमाउंट जो है वो रिकवर हो चुका है।
ठीक है, बाकी दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर एक आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ मैं इंटरेस्टेड हूँ या I want to join this group, इस प्रकार का कोई भी मैसेज कर देना। आपको वहाँ पे पेमेंट का प्रोसेस मिलेगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर लेना कि हाँ आपको किस तरीके से फ़ायदे होंगे। अपने आप को पूरी तरह से सेटिस्फाई करने के बाद में दोस्तों ये इन्वेस्टमेंट करना, ठीक है। चलिए आते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल, आज आपको पता होगा मॉर्निंग वाला वीडियो नहीं आ पाया है, ठीक है। अब जब मॉर्निंग में उठा मैं तो मुझे थोड़ा सा यार वो जो मैसेज देखा तो <laughs> उसके बाद यहाँ पे वार्निंग वाला मैसेज की बात कर रहा हूँ, तो एक मतलब प्रॉब्लम सी क्रिएट हो गई। तो मैंने सोचा आज का जो मॉर्निंग वाला वीडियो है वो भी इसमें मिला देते हैं, तो दोनों को मैंने थोड़ा सा कंपाइल कर दिया, थोड़े आर्टिकल इसके और थोड़े आर्टिकल उसके ऐड कर दिए हैं, ठीक है। कल से हमारा दोनों सेपरेट रहेगा, डोंट वरी। आज थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई तो मैंने दोनों को मिला दिया है। यहाँ पर बात करें हम लोग आइबू वॉल्केनो के बारे में। जीएस पेपर नंबर वन ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये जो वॉल्केनो है ये इंडोनेशिया के अंदर में नॉर्थ मलुका प्रोविंस नाम की एक जगह है, वहाँ पर लोकेटेड है। हुआ क्या, ये वॉल्केनो हाल ही में विस्फोट होता है, जिसकी वजह से लोकल पीपल जो हैं प्लस यहाँ पे आप कह सकते हो टूरिस्ट है, उन सबको इस पर्टिकुलर एरिया से दूर रखा गया है, जिस वजह से ये चर्चा में है। मैं आपको लोकेशन दिखा देता हूँ हैंड टू हैंड, या आपको वर्ल्ड मैप देखने को मिल जाएगा। ये हमारा इंडिया का मैप हुआ, इंडिया से आपने चलना होगा इंडोनेशिया की साइड में, तो इस तरीके से आपने ये लोकेशन नजर आएगी। ये हमारा यहाँ पर इंडोनेशिया हो जाता है। इंडोनेशिया को जूम करेंगे तो दोस्तों ये आपको इंडोनेशिया देश देखने को मिलेगा। यहीं पर इसका एक और, क्योंकि छोटे छोटे आइलैंड्स में इंडोनेशिया फैला हुआ है, ठीक है, यहीं पर एक और आइलैंड आपको नजर आएगा, नॉर्थ मलुका आइलैंड। और यहीं पर ये जो पर्टिकुलर लोकेशन आप देख रहे हो, यहीं पर ये आइबू वॉल्केनो एग्जैक्टली लोकेटेड है। तो ये जो आइबू वॉल्केनो है, आपसे पहला क्वेश्चन ये बन सकता है कि इसकी लोकेशन क्या है, तो आपको लोकेशन पता होनी चाहिए। दूसरा बन सकता है ये वॉल्केनो कौन सा वॉल्केनो है। ये एक स्ट्रेटो वॉल्केनो है। कहोगे वॉल्केनो के भी प्रकार होते हैं? हाँ बिल्कुल, वॉल्केनो के कई सारे प्रकार होते हैं। अगर आप टाइप्स ऑफ वॉल्केनो देखोगे तो एक होता है शील्ड वॉल्केनो, ठीक है, इसकी आप कह सकते हो ज़्यादा ऊंचा नहीं है। फिर होता है एक डोम वॉल्केनो, इसका जो ऊपर का हिस्सा होता है गुंबद की तरह होता है, डोम की शेप में, है ना, गुंबद ऐसा होता है ना, वैसे ही आपको यहाँ पर ये वाला वॉल्केनो नजर आएगा। फिर होता है कैल्डेरा वॉल्केनो, जिसके ऊपर एक बहुत बड़ा गड्ढा आपको देखने को मिल जाता है। फिर आता है कॉम्पोजिट वॉल्केनो। कॉम्पोजिट वॉल्केनो जो कि बहुत ऊंचा होता है, इसकी जो पीक है बहुत ऊंचाई पर होती है। कहोगे इसमें स्ट्रेटो वॉल्केनो कहाँ पर है, तो दोस्तों कॉम्पोजिट वॉल्केनो को ही स्ट्रेटो वॉल्केनो भी हम बोलते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा लावा आपको देखने को मिलेगा, बहुत प्रेशर से ये लावा निकलता है। ये बिल्कुल कोन की शेप में होता है, ठीक है, ऐसी हमारी कोन होती है ना, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पाओगे बिल्कुल ये कोन की शेप में है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसकी ऊंचाई इतनी बढ़ कैसे गई। ये विस्फोट होता है, लावा निकला और लावा निकलकर दूर तक बहता है और बहते बहते जम जाता है इसके ऊपर में, जम के रॉक बन जाता है ना, वही जो अंदर से लावा निकल रहा है। तो दोस्तों ये जम गया, इसके ऊपर सेट हो गया। फिर ये दोबारा विस्फोट हुआ, दोबारा यहाँ पर निकला, दोबारा सेट हो गया। तो ऐसे यहाँ पर दोस्तों ये फैलते फैलते ना इसकी जो हाइट है वो ऊपर की साइड में इस तरीके से बढ़ती चली जाती है। वही कहलाते हैं हमारे स्ट्रेटो वॉल्केनो। क्लियर हो गया।
ठीक है, तो काफ़ी अकेला सा वॉल्केनो इंडोनेशिया के अंदर में, इसकी जो हाइट है बहुत ज़्यादा है। ठीक है, 1377 मीटर्स अबव द सी लेवल यहाँ पर ये स्टैंड करता है। अब स्ट्रेटो वॉल्केनो होते कौन से हैं ये मैं आपको बता ही चुका हूँ। बहुत ज़्यादा लंबे चौड़े स्टीप कोन शेप में ये वॉल्केनो हमको देखने को मिल जाते हैं। ये स्ट्रेटो वॉल्केनो की पहचान है। हमारे पृथ्वी पर जितने भी ज्वालामुखी प्रेजेंट हैं उनमें से 60% आसपास स्ट्रेटो वॉल्केनोज ही हमको नजर आते हैं। इनका जो एक्सप्लोजन है वो भी काफ़ी ज़्यादा तगड़ा होता है। इसके अंदर में थोड़ा लावा होता है और थोड़ा पायरोक्लास्टिक मटेरियल होता है। ठीक है, इसी मटेरियल जो कह सकते हो, ये जो मटेरियल है ये जब निकलता है इसमें विस्फोट होता है, बाहर बहता है और इससे जमता जमता इसके जो हाइट है वो और ज़्यादा एक्सटेंड होती हुई चली जाती है। आगे आते हैं अगले आर्टिकल, आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल में सतपुरा टाइगर रिजर्व के बारे में बात की जा रही है। ये भी न्यूज़ में बना हुआ है। जीएस पेपर नंबर 3 हमारे एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, जीएस पेपर नंबर 2 के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, यहाँ से अब जब भी tiger reserve national park news में होता है तो उनका लोकेशन आपने ध्यान में फिट करना होता है, क्योंकि डायरेक्ट लोकेशन ही पूछा जा गया है अभी तक हमेशा। तो न्यूज़ ये निकल कर आई है कि एक आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग चल रही थी, कुछ यहाँ पर खोज की जा रही थी, जिस दौरान जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है सतपुरा टाइगर रिजर्व का, उनने हाल ही में एक रॉक पेंटिंग जो कि लगभग दस हज़ार साल पुरानी है वो खोज निकाली है मध्य प्रदेश के इसी सतपुरा टाइगर रिजर्व में। तो इस वजह से सतपुरा टाइगर रिजर्व चर्चाओं में आपको देखने को मिलेगा। ये टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। तो मध्य प्रदेश का अगर हम लोग लोकेशन देखना स्टार्ट करें तो ये आपको इंडिया का मैप नजर आएगा। बीचों बीच आपको यहाँ पे मध्य प्रदेश नजर आएगा, कैपिटल है भोपाल। मध्य प्रदेश कौन कौन से स्टेट्स के साथ में बाउंड्रीज को शेयर करता है ध्यान रखना। नॉर्थ में आपको नजर आएगा उत्तर प्रदेश, देन उसके बाद में राजस्थान, देन इसके यहाँ पर वेस्ट में आपको गुजरात देखने को मिलेगा, साउथ में महाराष्ट्र देखने को मिलेगा और थोड़ा सा साउथ ईस्ट में छत्तीसगढ़ देखने को मिलेगा। और यही स्टेट्स है जो कि इसके साथ में बाउंड्री शेयर करते हैं। तो ये कितने स्टेट्स हो गए? 1, 2, 3 और 4, चार राज्य हैं जो कि मध्य प्रदेश के साथ में अपनी बाउंड्रीज को शेयर करते हैं, ध्यान रखना। ठीक है, तो दोस्तों यहीं पर एक डिस्ट्रिक्ट आता है नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट, वहीं पर यह सतपुरा टाइगर रिजर्व लोकेटेड है। ठीक है, ये जो टाइगर रिजर्व दोस्तों ये नर्मदा नदी के किनारे है। नर्मदा नदी वहीं से बहती है, उसके जस्ट नीचे साउथ पोर्शन में आपको ये देखने को मिलेगा। सतपुरा मतलब है सेवन फोल्ड्स। ठीक है, अब यहाँ पे अगर आप एक चीज़ और देखोगे तो एक चीज़ ये भी बताई जाती है कि जो ये सतपुरा रेंजेस है दोस्तों, उन्हीं सतपुरा रेंजेस में ही वही जगह है जहां पर ये पर्टिकुलर टाइगर रिजर्व लोकेटेड है, जिसकी वजह से इसका नाम पड़ गया सतपुरा टाइगर रिजर्व। अब ये सतपुरा रेंजेस कौन सी हैं आपको पता है ना, अलग अलग पहाड़ियाँ, अरावली की पहाड़ियाँ इधर ऊपर आपको देखने को मिल जाती हैं, है ना, इधर यहाँ पर विंध्या रेंजेस देखने को मिल जाती हैं, इसके नीचे यहाँ पर दोस्तों ये सतपुरा रेंजेस देखने को मिल जाती हैं, आप देख पा रहे होंगे ये है सतपुरा। ठीक है, ये आपको दिख रहा होगा, यह है सतपुरा रेंज दोस्तों। इन्हीं पहाड़ियों के बीच में ही ये टाइगर रिजर्व है और हुआ क्या है कि यहीं से नाम ले लिया गया सतपुरा टाइगर रिजर्व। ठीक है, और ये सतपुरा टाइगर रिजर्व हमारा पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व का भी हिस्सा है, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट। ऐसे एक बार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है ये कौन से बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है।
तो पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा ये आपको देखने को मिलेगा। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व अपने आप में एक बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ है, ठीक है। इसका साइज काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। इसके कॉरिडोर देखोगे तो ये हमारा पेंच नेशनल पार्क के साथ में जुड़ा हुआ है, ऐसा यहाँ पे बोला जाता है। यहाँ पे बहुत सारे रॉक शेल्टर्स पाए गए हैं, बहुत सारी रॉक पेंटिंग्स पाई गई है, ऐसे शेल्टर्स पाए गए हैं, ऐसी गुफाएं पाई गई हैं जो कि 1500 से लेकर 10,000 साल पुरानी है, ठीक है। प्लस यहाँ पे फ्लोरा फोना की बात करोगे तो उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन फिर भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। तो जैसे सतपुड़ा टाइगर रिजर्व पॉपुलर है साल और टीक की लकड़ी के लिए। यहाँ पर साल और टीक के जो पेड़ हैं वो सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। और आपको पता होगा ये जो दो लकड़ियाँ हैं इनका लोग घरों में सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं फर्नीचर के पर्सपेक्टिव से। और उसके साथ साथ कई प्रकार के और भी पेड़ों की स्पीशीज़ यहाँ पे पाई जाती हैं, इतना ध्यान में नहीं रखना। फिर उसके बाद में कई सारे अलग अलग एनिमल्स की स्पीशीज़ भी पाई जाती हैं, टाइगर लेपर्ड जैसे, ये भी ध्यान में इतना रखना नहीं है। लोकेशन ज़रूरी है, वो ध्यान में रखना। दोस्तों अगले आर्टिकल में हमने यहाँ पर डिस्कशन करना है पशुपतिनाथ टेम्पल के बारे में। आपको पता होगा लिंगराज टेम्पल हो गया, ऐसे कई सारे टेम्पल हो गया। ओडिशा के दो टेम्पल्स को लेकर डायरेक्टली UPSC ने सवाल पूछा हुआ है। मैं सवाल नहीं लेकर आया हूँ आज, मैं थोड़ा सा डिले हो चुका हूँ, वीडियो तैयार करने में थोड़ा समय लगा है आज, इस वजह से, नहीं तो मैं सवाल भी इंक्लूड करता दोस्तों कि कौन कौन से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए। तो टेम्पल्स का लोकेशन बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। अब पशुपतिनाथ टेम्पल चर्चा में है क्यों? क्योंकि दोस्तों इस टेम्पल के आसपास जो भी यहाँ पर मीट का कंजम्पशन था, अल्कोहल का कंजम्पशन था, कंजम्पशन के साथ साथ इनकी जो बिक्री वगैरह थी, सबके ऊपर में रिस्ट्रिक्शन लगा दिए गए हैं, बैन कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि अभी एक हिंदू फेस्टिवल आ रहा है बाला चतुर्दशी, इस वजह से, ठीक है। तो यहाँ पर आसपास जो भी यहाँ पर मीट वगैरह बिकता है वो सब बैन कर दिया गया है। तो ये पशुपतिनाथ टेम्पल है कहाँ पर? तो दोस्तों ये नेपाल के अंदर स्पेशली काठमांडू में है, ठीक है। तो इसका लोकेशन कहाँ पर है? काठमांडू, ध्यान रखना। और एक हिंदू टेम्पल है जो कि यहाँ पे पशुपति यानी कि जो हमारे लॉर्ड शिवा हैं उनको डेडिकेट किया गया है, ठीक है, भगवान शिव जी को डेडिकेट किया गया है ये पर्टिकुलर टेम्पल। ये जो इसका लोकेशन है, ये लोकेशन अगर आप देखोगे तो बागमती नदी के किनारे यहाँ पर ये पूरा टेम्पल लोकेटेड है, स्पेशली नेपाल के अंदर काठमांडू में। और 1979 में इस मंदिर को already UNESCO world heritage site के अंदर में कवर किया गया, ठीक है। ये जो टेम्पल का कॉम्प्लेक्स अगर देखोगे तो ऐसा नहीं है कि केवल एक ही टेम्पल है यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पे 518 टेम्पल्स हैं, अलग अलग बिल्डिंग्स, स्ट्रक्चर्स। जो मेन टेम्पल आपको देखने को मिलेगा वो मेन टेम्पल नेपाल के पगोड़ा स्टाइल के अंदर बनाया गया है। अब ये पगोड़ा स्टाइल क्या होता है? देखो पगोड़ा मतलब होता है एक टावर जैसा स्ट्रक्चर जिसकी काफ़ी सारी इमारतें हों, सॉलिड हॉलो स्ट्रक्चर हो, जिसमें जिसको स्टोन, ब्रिक, वुड इन सब चीज़ों का यूज़ करके बनाया है। और मैं आपको बता दूं ये जो पगोड़ा स्टाइल है दोस्तों, ये China, Japan, Korea, Nepal, Vietnam, यहाँ सभी जगह पर पॉपुलर है। कई सारे एशिया के कई सारे जगह पर ये यूज़ किया जाता है। दिखता कैसे है तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। ये जो आप देख पा रहे हो ये चाइनीज पगोड़ा स्टाइल है, ठीक है, जहां पर एक बॉटम है, एक उसका अपर साइड है और नीचे बीच में बॉडी आपको देखने को मिल जाती है। तो इस तरीके का दोस्तों यहाँ पे पगोड़ा स्टाइल है। अगर आप लोग नेपाल का पगोड़ा स्टाइल देखोगे तो ये है पशुपतिनाथ टेम्पल, यहाँ पर भी आपको कुछ ही इस तरीके से स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, समझ गए।
आगे आते हैं, अब इसके बारे में हमने बात कर लिया। दूसरा दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर आप मेन डोर देखोगे तो वो क्यूबिक स्ट्रक्चर में बनाया गया है। सभी चीज़ को यहाँ पर सिल्वर शीट से कवर किया गया है। सबसे जो खूबसूरत चीज़ आपको मंदिर में देखने को मिलेगी वो है नंदी का स्टैचू, ठीक है, भगवान शिव की सवारी, नंदी का स्टैचू, गोल्डन स्टैचू यहाँ पर तैयार किया गया है दोस्तों, वो भी यहाँ पर लोकेटेड है, ठीक है। ये यहाँ पर टेम्पल का पूरा फोटो वगैरह आप लोगों ने ऑलरेडी देख लिया है। आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल पर। यहाँ पे बात की जा रही है हत्ती कम्युनिटी के बारे में। दोस्तों ये कम्युनिटी रिसेंटली चर्चा में रही है और ये बहुत समय बाद न्यूज़ में आई है, तो पॉसिबिलिटी क्वेश्चन बन जाए। और मैं आपको बताऊं कई सारे एग्जामिनेशन में इस कम्युनिटी को लेकर क्वेश्चन ऑलरेडी बन चुका है। हुआ क्या है, हिमाचल प्रदेश के अंदर रहने वाली जो ये हत्ती कम्युनिटी है, इन्होंने यहाँ पर तैयार कर लिया है एक पूरा प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज करने के लिए। यहाँ पे 16 दिसंबर को एक पूरा प्रदर्शन किया जाएगा और उस प्रदर्शन के अंदर में डिमांड यह है कि इन कम्युनिटी को शेड्यूल ट्राइब का स्टेटस दिया जाए, एसटी का स्टेटस दिया जाए, ताकि जो शेड्यूल ट्राइब के स्टेटस देने के बाद में जो बेनिफिट्स दिए जाते हैं दोस्तों, वो बेनिफिट्स इनको प्रोवाइड करवाए जाए। समझ गए, क्योंकि यहाँ पर इनको एसटी का स्टेटस नहीं मिला है लेकिन ये एलिजिबल हैं। तो हतीस कम्युनिटी के बारे में जब बात करेंगे तो ये नाम हत्ती कम्युनिटी कैसे पड़ा दोस्तों, इनका एक मार्केट है, ठीक है, जहाँ पर वो अपनी घर की उगाई हुई जो सब्जियाँ हैं, फसल है, मीट हो गया, इन सब चीज़ों को वहाँ पर बेचते हैं छोटे से मार्केट में, वहाँ उसको हाट बोलते हैं, ठीक है, वहीं से ये नाम ले लिया गया हत्ती। जो हत्ती मैन है, पहले वो वाइट कलर का हेडगियर वगैरह पहना करते थे यहाँ पर सर के ऊपर में, जिस तरीके से आप यहीं देख पा रहे होंगे अलग अलग ओकेजन्स पर। तो जो हत्ती कम्युनिटी आज के समय पर वो हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के बॉर्डर पर लोकेटेड है। स्पेशली यहाँ पे दो नदियां हैं, गिरी और टोन नदी। ये दोनों नदियां यमुना नदी की आप ट्रिब्यूटरी कह सकते हो। ये हिमाचल प्रदेश है, ये उत्तराखंड है, ये है टोन नदी, और ये टोंस नदी जो है दोस्तों ये यमुना नदी की एक सहायक नदी है, ठीक है, और यही नदी यहाँ पे हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड को डिवाइड कर देती है, ठीक है। ये हो गया टोन नदी, ये हो गया यहाँ पर गिरी नदी। तो यहीं आसपास के कई सारे रीजन्स आपको दिख रहे होंगे, सिरमौर आपको दिख रहा होगा, संगरा दिख रहा होगा, कई सारे रीजन्स आपको दिख रहे होंगे। यहाँ सभी जगह पर जो हत्ती कम्युनिटी है वो सभी लोग रहते हैं, ठीक है। और इनकी यहाँ पर दो अलग अलग जो वंश हैं, ठीक है, वो अलग अलग एरिया में फैले हुए हैं। स्पेशली जौनसार बावर वाले रीजन में फैले हुए हैं, लेकिन इनके जो ट्रेडिशन वगैरह है वो सब सिमिलर हैं। जितने भी ये लोग रहते हैं दोस्तों, ये कम्युनिटी साथ में जो रह रही है इस पर्टिकुलर एरिया में, ये पता है अपने आप को गवर्न करते हैं एक ट्रेडिशनल काउंसिल के माध्यम से। इनका खुद का एक काउंसिल है, उस काउंसिल को नाम दिया गया है खुम्बली। क्या बोला जाता है? खुम्बली। और यही काउंसिल यहाँ पे इस कम्युनिटी के जो भी मैटर्स होते हैं उस मैटर्स में डिसीजन लेने का काम करता है, कोर्ट की तरह काम करता है। 2011 की जो जनगणना हुई थी उस जनगणना के अकॉर्डिंग इस कम्युनिटी के जो मेंबर्स हैं उनकी संख्या लगभग ढाई लाख के आसपास थी, लेकिन एक अनुमान लगाया जा रहा है कि आज के समय जो प्रेजेंट पॉपुलेशन इनकी वो लगभग तीन लाख के आसपास हो गया अराउंड।
सवाल यहाँ पर यह है कि इनकी डिमांड क्या है। तो इनकी डिमांड है ट्राइबल स्टेटस की। ये डिमांड कर रहे हैं कि हमको शेड्यूल ट्राइब के अंदर में इंक्लूड किया जाए, और ये डिमांड आज से नहीं हो रही है, 1967 से डिमांड की जा रही है, ठीक है। और क्यों? क्योंकि दोस्तों कहीं ना कहीं यहाँ पे जिस एरिया में ये रह रहे हैं ना, उस एरिया का बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है। कमराऊ, संगरा, शिलाई, अभी एरियाज ये सब मैंने आपको दिखाए, ये आप देख पाओगे, कमराऊ, शिलाई है ना, सिरमौर, सांगरा, ये सारी जगह आपको दिख रही हैं। तो इन जिस जगह पे यहाँ पर ये सभी लोग रह रहे हैं दोस्तों, वहाँ पे ट्रॉपिक ट्रोपोग्राफिकल डिसएडवांटेज है, स्पेशली लोकेशन का डिसएडवांटेज। यहाँ पे लोगों के पास में प्रॉपर एजुकेशन नहीं है या प्रॉपर रोजगार नहीं है, इस चक्कर में वो सफ़र भी कर रहे हैं और वो शेड्यूल ट्राइब स्टेटस की जो डिमांड है वो कर रहे हैं। समझ गए? आगे आते हैं ना, आते हैं हम लोग अपने Editorial Discussion पे। हमने यहाँ पर एडिटोरियल भी इंक्लूड किया है। आज के The Hindu Newspaper को ओपन करोगे, पेज नंबर एट पर जाओगे, वहाँ पे आपको एडिटोरियल मिलने में मिलेगा। और आज का एडिटोरियल इंपॉर्टेंट है, आज का मेंस का क्वेश्चन इसी आर्टिकल के ऊपर बेस्ड है, क्योंकि बाकी आर्टिकल देखोगे तो ज़्यादा काम के हैं नहीं। एक आध आर्टिकल हैं, वो भी आर्टिकल 370 को लेकर हैं, और वो आर्टिकल 370 वाला जो पूरा इशू है वो ऑलरेडी मैं आपके साथ में अभी डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर एक बात सुनो, अभी जो मैंने आपको बीच में शॉर्ट न्यूज़ पढ़ाई उसको बहुत ध्यान से आपने सुना है ना, नहीं सुना है तो वापस जाओ अच्छे से सुनकर आओ, क्योंकि अभी मैं आपको वहाँ से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस दूंगा, प्रैक्टिस क्वेश्चन, जैसे मैं डेली बेसिस पे मॉर्निंग वाले वीडियो में आपको देता था। समझ गए? चलिए, यहाँ पे जो राइटर हैं वो हैं अनु गर्ग, एक आईएएस ऑफिसर हैं। दूसरा यहाँ पर आप देख पाओगे एलिजाबेथ फॉरे, ये हमारी United Nation World Food Programme की एक रिप्रेजेंटेटिव हैं, ठीक है। तो इन दोनों ने मिलकर इस एडिटोरियल को लिखा है। ये बात करती है ओडिशा के बारे में। ओडिशा जो एक इंपॉर्टेंट राज्य है भारत के अंदर में, ठीक है, उन्होंने किस तरीके से जो फूड सिक्योरिटी है अपने यहाँ पर इंश्योर की है। एक समय ऐसा था कि ओडिशा के अंदर में खाने को अनाज नहीं था, लेकिन आज के समय पर जो अनाज है वो बहुत बड़े लेवल पर है, बाकी सारे कई सारे राज्यों से बहुत आगे निकल चुका है ओडिशा। तो ओडिशा ने क्या क्या अपनाया, कौन कौन से स्टेप्स उठाए जो कि बाकी सब लोग इंस्पायर होकर वो स्टेप्स उठा सकते हैं अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए, अपने देश में अपने एरिया में फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाने के लिए, हर एक व्यक्ति के थाली में एक अच्छा खाना पहुंच सके सस्ते दाम में। तो ऐसा ओडिशा ने इंश्योर किया। वो कैसे इंश्योर कर पाया ओडिशा, वो सब कुछ यहाँ पे दोस्तों डिस्कस किया गया है। बहुत अच्छे से चीज़ों को सुनना, मेंस का क्वेश्चन आपको मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको आर्टिकल दिख भी रहा होगा। हमारी राइटर पहले ये बोलती हैं कि जो देखो वर्ल्ड लीडर्स हैं आज के समय पर, वो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 28 की मीटिंग में आपको नजर आएंगे, ठीक है। अब ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो 28 की मीटिंग है, आपको पता है कहाँ पे हो रही है, दुबई के अंदर में। इसका टाइम पीरियड है 30 नवंबर से लेकर 12 दिसंबर तक चलना। तो आज फाइनली 12 दिसंबर है, आज आखिरी दिन है जो ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज चलेगी और ख़त्म हो जाएगी ये मीटिंग। फिर नेक्स्ट ईयर होगी क्योंकि हर साल ये होती है, ठीक है। इस मीटिंग के अंदर में दोस्तों काफ़ी सारे टॉपिक के ऊपर, स्पेशली क्लाइमेट क्राइसिस के ऊपर डिस्कशन किया गया कि किस तरीके से जो टेम्परेचर चेंज हो रहा है, गर्म होता चले जा रहा है हमारा टेम्परेचर, उसका इम्पैक्ट प्लैनेट के ऊपर कितना ज़्यादा पड़ रहा है। और ये भी बताया गया जितने बड़े बड़े डिजास्टर्स हो रहे हैं वो डिजास्टर धीरे धीरे बढ़ते हुए चले जाएंगे। साल में 560 डिजास्टर्स हमको नज़र आ रहे हैं, ठीक है, डेढ़ डिजास्टर्स हर रोज़ के आसपास देखने को मिल रहे हैं। और इन डिजास्टर में सबसे बड़ा डिजास्टर आपको देखने को मिलेगा दुनिया में कई सारी जगह पर, वो है हंगर, भूखमरी।
उसके अलावा दूसरा जो डिजास्टर है वो है माल न्यूट्रिशन यानी कुपोषण। हंगर भुखमरी यानी कि अच्छा खाना ना मिल पाना, माल सॉरी खाना ना मिल पाना, और माल न्यूट्रिशन एक अच्छा खाना ना मिल पाना, पोषण वाला खाना ना मिल पाना, क्योंकि यहाँ पर एक न्यूट्रिशियस खाना बॉडी में पहुंचेगा तभी तो बॉडी की ग्रोथ होगी, वो न्यूट्रिशियस खाना नहीं पहुंचेगा तो उसकी कोई ग्रोथ यहाँ पर होती हुई नजर नहीं आएगी। तो यही बोला गया, ये हंगर और माल न्यूट्रिशन ये दोनों दोस्तों 20% से ग्रो होता हुआ नजर आ रहा है। और अगर यहाँ पे क्लाइमेट चेंज और भी बदतर तरीके से बढ़ता चला गया, टेम्परेचर और ज़्यादा गर्म होता हुआ चला गया, तो इससे खाने का जो उत्पादन है, क्योंकि सीधा असर उसका एग्रीकल्चर पर पड़ेगा, जो हमारी फसलें हैं वो सही से उग नहीं पाएंगी और उसकी वजह से दोस्तों ये जो मामला है ये और ज़्यादा बढ़ जाएगा। और हमारी दुनिया ने ये देखा है, दुनिया भर में कई सारे देश ऐसे हैं जो कि फूड क्राइसिस से गुजर कर आए हैं और इवन कई सारी अफ्रीकन कंट्रीज हैं जो आज के समय पर फूड क्राइसिस से गुजर रही हैं, ऐसा राइटर बोलते हैं। लेकिन इन सब चीज़ों के दौरान सबसे स्पेशल तरीके से उभर कर आया है वो है ओडिशा। तो दोस्तों ओडिशा की जो जर्नी है वो बिल्कुल ट्रांसफॉर्मेशनल आपको देखने को मिलेगी। कैसे, मैं आपको बताऊंगा। कई सारे आइडियाज़ यहाँ पे लगाए गए और एक फूड सिक्योरिटी को यहाँ पे क्रिएट किया गया। सभी लोगों के पास में आज के समय पर एक बहुत शानदार सा खाना आपको देखने को मिल जाता है, अच्छा खाना वहाँ पे लोग खा रहे हैं, सबके पास में खाना पहुँच रहा है। तो जो ओडिशा की स्टोरी है, जो ओडिशा की कहानी है दोस्तों, इसके तीन अलग अलग अपने स्पेसिफिक थीम हैं आज के सिनेरियो के अंदर में। और वो तीन थीम क्या क्या है, सबसे पहले यहाँ पे हम बात ये करेंगे कि आखिरकार जो ये ओडिशा है कैसे इसने अपनी फूड सिक्योरिटी को इतना ज़्यादा मजबूत किया, अपने एग्रीकल्चर को ट्रांसफॉर्म करके, और क्या क्या अप्रोच यूज़ किए जिससे ये क्लाइमेट चेंज से लड़ पाए। ये तीन चार एस्पेक्ट यहाँ पे डिस्कस किए जाने वाले हैं। तो पहले यहाँ पर बात करेंगे एग्रीकल्चर ट्रांसफॉर्मेशन की। पिछले 20 सालों के अंदर में ओडिशा आज के समय पर, मतलब ओडिशा एक समय पर साल 2000 पहले से, साल 2000 से पहले राइस यानी चावल का इंपोर्ट किया करता था, ठीक है, अलग अलग राज्यों से इंपोर्ट किया करता था। और अब 2022 में अगर आप देख पाओगे तो ओडिशा के अंदर में 13.606 मिलियन के आसपास जो फूड ग्रेन्स है, जो अनाज है, वो प्रोड्यूस करे गए हैं। एक रिकॉर्ड तोड़ अनाज प्रोड्यूस किया गया है, हाईएस्ट लेवल का। कैसे हो पाया अभी डिस्कस करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ और एस्पेक्ट्स भी हैं। जो ज़्यादातर फार्मर्स है उड़ीसा में, जो छोटे फार्मर्स हैं, मार्जिनल फार्मर्स, इनकी जो प्रोडक्टिविटी है एक समय पर जीरो थी, आज के समय पर इनकी प्रोडक्टिविटी इंप्रूव हुई है। जब यहाँ पर ये चावल की खेती करते थे तो दोस्तों ओडिशा का जो मेन क्रॉप है ये चावल की खेती हुआ करता था, ठीक है, चावल उगाना, और ये एक समय पर बहुत डाउन था। लेकिन आज देखोगे दो हज़ार दो, साल 2000 से लेकर और साल 2022 के बीच का डिफरेंस देखोगे, डिफरेंस बहुत ज़्यादा बढ़ा है। पिछले 20 सालों के अंदर में दोस्तों इतना बड़ा ग्रोथ हुआ है कि एक समय पर ओडिशा केवल 10 कुंटल पर हेक्टेयर के आसपास चावल का ग्रोथ किया करता था, लेकिन अब यहाँ पर ओडिशा 27 से 28 कुंटल पर हेक्टेयर यहाँ पे उगाता है। डबल से भी ज़्यादा यहाँ पे ग्रोथ हो रही है, ट्रिपल के आसपास हो रही है।
तो यहाँ पे बात यह की जा रही है उड़ीसा के अंदर में जो कालाहांडी डिस्ट्रिक्ट है, ये डिस्ट्रिक्ट एक समय पर लैंड ऑफ हंगर माना जाता था। भूखमरी की एक ऐसी ज़मीन जहाँ पे लोगों को मतलब दिन भर में एक समय का खाना मिल रहा है, एक रात इनको सोना पड़ रहा है, कभी खाना मिल रहा है कभी नहीं मिल रहा है। लेकिन वही जगह आज ओडिशा की राइस बाउल कहलाती है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन किया जा रहा है। क्यों? तो ओडिशा के जो आज के समय पर चीफ मिनिस्टर हैं जिनका नाम है नवीन पटनायक साहब, तो इन्होंने इसको शेयर किया United Nation World Food Programme के हेडक्वार्टर में और वहाँ पे बताया कि ओडिशा का जो कमिटमेंट है वो काफ़ी मजबूत है। ओडिशा यहाँ पर देखते हुए ये चल रहा है कि जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, आपको पता है ना, टोटल सत्रह गोल हैं जो कि 2030 तक अलग अलग देशों को अचीव करने हैं। इसमें यहाँ पे जो हमारा गोल है एक जीरो हंगर का है, भुखमरी को यहाँ पे ख़त्म करना। तो ओडिशा इस गोल की तरफ देखता हुआ आगे बढ़ता चले जा रहा है। और ये जो फोकस है हमारा, हमने छोटे छोटे फार्मर्स के ऊपर स्पेशल किया और आज वही छोटे फार्मर्स की जो इनकम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। और मैं आपको बता दूं, इससे डायरेक्टली ओडिशा के अंदर में जो फूड सिक्योरिटी है, लोगों तक खाना है, अच्छा खाना है, वो पहुंच पाया है। अब वो हुआ कैसे, तो इसके बारे में कुछ सीक्रेट्स बताए गए कि भैया यहाँ पे कुछ स्कीम्स को इम्प्लीमेंट किया गया है, कुछ फ्लैगशिप स्कीम्स लाई गई हैं। For example Krishak assistance for livelihood and income augmentation, जिसका नाम शॉर्ट फॉर्म में है कालिया। एंड दूसरा है आ, मतलब ये जो प्रैक्टिस आप देख पा रहे हो, ये जो स्कीम आप देख पा रहे हो, इसका मेन पर्पस यही था कि जो फसल है इसका मैनेजमेंट प्रॉपरली किया जाए, जो धान की खेती है इसका मैनेजमेंट प्रॉपरली किया जाए, समझ गए। तो स्कीम ऐसी आई। उसके अलावा ओडिशा मिलेट मिशन नाम का स्कीम आया, जिसने यहाँ पे क्या किया, ये सबसे इंपॉर्टेंट ये था कि फसल के डाइवर्सिफिकेशन के ऊपर फोकस किया गया। ऐसा नहीं है कि केवल एक ही फसल उगाने के ऊपर हमेशा ध्यान दिया गया, नहीं, थोड़े थोड़े अलग अलग प्रकार की जो क्रॉप्स है दोस्तों उसको उगाने की कोशिश की गई। प्लस कुछ ऐसी टेक्निक्स को इंप्लीमेंट करने की कोशिश की गई जिससे कि मान लो, क्योंकि अगर आपको पता है कि जिस तरीके से क्लाइमेट चेंज हो रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, गर्मी बढ़ रही है, तो हमारी फसल सही से नहीं उग सकती। लेकिन कुछ फसलें हैं जो गर्मी में भी बढ़िया उग सकती हैं, वो है मिलेट्स, हमारे मोटे अनाज, बाजरा, जोवर, रागी, इनका प्रोडक्शन इन्होंने करना स्टार्ट किया। और ऑब्वियसली बात है, क्लाइमेट चेंज हो, गर्मी बढ़े, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो ग्रो करेगा ही। और इतना ही नहीं, फिर उसके बाद में क्या होता है कि अगर आप देखोगे ओडिशा की जो जोग्राफिकल लोकेशन है दोस्तों, समुद्र के किनारे है, और वहाँ पे क्लाइमेट चेंज का जो इफेक्ट है वो सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। और ये जो फेनोमेना है इसने कहीं ना कहीं जो ओडिशा की हालात है काफ़ी बेकार कर दी थी। एक समय पर यहाँ पे गरीबी बहुत ज़्यादा थी, लोगों की जान जा रही थी खाना प्रॉपर ना मिलने की वजह से, लेकिन ओडिशा उस स्टेज से डेवलप होकर आया है। इसने क्लाइमेट चेंज से लड़ने की कोशिश की है और क्लाइमेट चेंज एक्शन प्लान चलाया। इन सब मुद्दों से ये निकल कर आया। और ये जो प्लान इन्होंने स्टार्ट किया था ओडिशा की सरकार ने, क्लाइमेट चेंज एक्शन प्लान, इसको भी ऐड कर देना। तो ये जो एक्शन प्लान है दोस्तों, इसका मेन पर्पस क्या था, अलग अलग सेक्टर्स को डेवलप करना, चाहे वो एग्रीकल्चर सेक्टर हो, कोस्टल जोन प्रोटेक्शन हो, energy, fisheries, animal resources, forest, health, industries, mining, transport, urban and water resources को पूरी तरह से बदलना।
इसको लाया गया था, जो बहुत सारे टीम ऑफ एक्सपर्ट थे, उन्होंने पता है क्या किया, जो पूरी एक टीम बनाई गई उसके अंदर काफ़ी सारे एक्सपर्ट्स लोगों को रखा गया और वो जो एक्सपर्ट लोग हैं वो हर चीज़ को मॉनिटर कर रहे थे, देख रहे थे। अलग अलग डिपार्टमेंट बनाए गए, अलग अलग एजेंसियां बनाई गई, उनको जिम्मेदारी सौंपी गई कि भाई आप ये एक्टिविटी को फॉलो करोगे, इसको इम्प्लीमेंट करोगे, ठीक है। और जितनी भी यहाँ पर चीज़ें थी इनको मॉनिटर करने के लिए ऊपर से कमेटी बना दी गई और उस कमेटी को एक चीफ सेक्रेटरी हेड कर रहे थे। इस तरीके से काम किया गया, अलग अलग बॉडीज़ को बना के अलग अलग काम सौंपे गए, एक्सपर्ट्स को हायर किया गया। अब जो दोस्तों ये अप्रोच थी कि भाई हम लोग क्लाइमेट चेंज से लड़ेंगे पूरी तरह से, ये अप्रोच यहाँ पे उड़ीसा के फेवर में चली गई क्योंकि उन्होंने यहाँ पे काम किया, समझ गए। और इससे यहाँ पे जो इनके पास में अलग अलग बॉडीज़ थी, अथॉरिटीज़ थी, उनको बोला गया कि आप क्या करोगे भैया, ध्यान रखोगे, जो फसल की प्लानिंग है वो करना ज़रूरी है, पहले यहाँ पे प्लानिंग करना फिर उसके बाद में उसको इम्प्लीमेंट करना। और फार्मर्स ने फिर धीरे धीरे यहाँ पर इन सब चीज़ों को सीखा, कैसे उगाया जाता है, कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस को जाना, कैसे अगर गर्मी बढ़ रही है तो क्लाइमेट चेंज के दौरान भी अपनी फसल को बेहतर तरीके से उगा सकते हैं। वो एक्सपर्ट्स ने राय दी, वो वो राय जो है फार्मर्स के थ्रू अपनाई गई दोस्तों, समझ गए। पानी को कैसे बचाया जा सकता है, water saving devices, e pest surveillance, ये सारी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया, जिसके माध्यम से आज के समय पर वहाँ का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो प्रॉपरली मैनेज हो पाया है। इतना ही नहीं तो ये जो कंसिस्टेंट इंप्रूवमेंट होता रहा लगातार यहाँ पर एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर में एक पर्टिकुलर ग्रोथ हमने जो देखी है, ये कहीं ना कहीं ओडिशा के लिए एक ऐसा स्टेप बन गया कि ओडिशा एक समय पर जहाँ पर प्रॉपर फसल की कमी हुआ करती थी, लैकिंग चलता था, वहाँ पे सरप्लस में चला गया ये स्टेट। यहाँ पर आज धान का प्रोडक्शन सरप्लस में हो रहा है, ठीक है। तो आज के समय पर एक बहुत बड़े कंट्रीब्यूटर भी हैं जो हमारी सरकारी बॉडी है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, जो कि सारा अनाज रखती है, परचेज करती है देश के अंदर में बांटने के लिए। तो ये लोग परचेज भी करते हैं और यहाँ पर ओडिशा सरकार वहाँ पे कंट्रीब्यूट भी कर रही है एफसीआई में। हमारे पास में कुछ स्टैटिस्टिक्स हैं, कुछ डेटा है 2020-21 का, उसके अकॉर्डिंग बात करेंगे तो ओडिशा ने इंडिया के, मतलब आप कह सकते हो कि नाइन परसेंट के आसपास जो टोटल प्रोडक्शन हो रहा है, मतलब हमारे देश में चावल का, उसमें टोटल प्रोडक्शन में नाइन परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन ओडिशा का है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर दोस्तों जो पार्टनरशिप है इन्होंने की United Nation World Food Programme और सरकार, जो ओडिशा की सरकार है, इनके बीच में एक पार्टनरशिप की गई। इस पार्टनरशिप ने भी दोस्तों कई सारी बदलाव हमको दिखाए हैं। फूड और न्यूट्रिशनल जो सिक्योरिटी स्कीम्स है वो यहाँ पर इंप्रूव होती हुई नजर आई हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है, ठीक है। तो ओडिशा की जो ये ट्रांसफॉर्मेटिव जर्मनी जर्नी है, कैसी जर्नी है कि भैया एक समय पर कमी थी खाने की, आज यहाँ पर सरप्लस में ही वो गेन कर रहे हैं। उसके पीछे के रीज़न कई सारे हैं। क्लाइमेट चेंज वाले क्लाइमेट प्रूफिंग स्टेप उठाना कि भैया एग्रीकल्चर सेक्टर में क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए क्या कर सकते हैं, अलग अलग प्रकार की फसलें उगाना, जो छोटे छोटे फार्मर्स हैं उनका ध्यान रखना, फूड एंड न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी को सपोर्ट करना, इन सब एस्पेक्ट्स के ऊपर ध्यान रख के कोई भी पर्टिकुलर स्टेप चेंज हो सकता है। तो यहाँ पर एक इंस्पिरेशन मिलती है बाकी सारे स्टेप्स, बाकी सारे स्टेट्स को कि वो भी अपने आप में इस तरीके के बदलाव करके आगे बढ़ सकते हैं। I hope आपको यहाँ पे एक पर्टिकुलर जो क्लैरिटी है वो मिल चुकी है।
तो इंटरेस्टिंग आर्टिकल था, इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। नाउ फाइनली देखते हैं कि आप लोगों ने कितने अच्छे से सारी चीज़ों को सुना है। अब यहाँ पे आपके सामने मेंस का क्वेश्चन है इसी एडिटोरियल के ऊपर बेस्ड। क्वेश्चन क्या है? With climate change threatening global food productivity, जो एक क्लाइमेट चेंज है, जलवायु परिवर्तन है, यह हमारे पूरे दुनिया का जो फूड का प्रोडक्शन है दोस्तों उसको खतरा पहुंचा रहा है। तो इस पर्टिकुलर सिनेरियो के दौरान कैसे ओडिशा ने अपने एफर्ट्स इस्तेमाल किए हैं क्लाइमेट प्रूफिंग में, किस तरीके से यहाँ पर ओडिशा ने अपने एफर्ट्स इस्तेमाल किए, एग्रीकल्चर सिस्टम के अंदर में अपने यहाँ पे बदलाव किए ताकि वहाँ पे एक प्रॉपर डेवलपमेंट हो सके, जिसका एक परिणाम ये भी निकल कर आया कि यहाँ प्रॉपरली उनका एग्रीकल्चर सेक्टर डेवलप हुआ। तो ये आपने समझाना है ढाई सौ शब्दों में। एक बार हिंदी में रीड कर देता हूँ ताकि हिंदी माध्यम वाले जो एस्पिरेंट है वो भी इसको अच्छे से समझ के एक बढ़िया सा आंसर लिख सकें। तो जलवायु परिवर्तन से वैश्विक खाद्य उत्पादकता को खतरा होने के साथ ओडिशा की कृषि प्रणाली को जलवायु रोधी बनाने के प्रयासों को परिणाम स्वरूप एक अद्वितीय विकास मॉडल कैसे सामने आया है, यह आपने बताना है। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहाँ पे ऑलरेडी 78,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में जुड़कर अपने आंसर्स को लिखकर वहाँ पे सबमिट कर सकते हो। दोस्तों अपने आंसर को लेकर जब आप सबमिट करोगे तो साथ ही साथ में एक छोटा सा काम और करना है। एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकोगे। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकोगे कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। तो इस प्रकार से कोऑपरेटिव वे में वो पूरा का पूरा ग्रुप काम कर रहा है। तो ये था आज का हमारा डिस्कशन, शॉर्ट डिस्कशन था क्योंकि ज़्यादातर आर्टिकल आज के न्यूज़पेपर में आर्टिकल 370 को लेकर ही मेंशन किए गए हैं। तो फिलहाल मैंने कुछ और आर्टिकल्स ऐड किए थे, तो अब मैं आप लोगों के सामने कुछ क्वेश्चंस रख रहा हूँ। आप लोगों ने अगर पूरे लेक्चर को अच्छे से सुना है, ठीक है, तो आप इन क्वेश्चंस को आराम से अटेम्प्ट कर पाओगे। ये आपका टेस्ट है, तो देखेंगे आपने कितने अच्छे से सारी चीज़ें सुनी हैं। टेस्ट को अटेम्प्ट करना, जो भी आपका स्कोर आएगा उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलना। इससे आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस क्रिएट होगा कि हाँ ये सारी चीज़ें मैंने आज के इस लेक्चर से सीखी हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर वन, जो आईबू वोल्केनो है यह हाल ही में न्यूज़ में आपको देखने को मिलेगा। ये वोल्केनो कहाँ पर लोकेटेड है? Option number A Japan, B Ethiopia, C Indonesia या फिर डी चिली। तो इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए बताओ फटाफट। नवा अगला प्रश्न बात करता है सतपुरा टाइगर रिजर्व के बारे में। सतपुरा टाइगर रिजर्व को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, सतपुरा टाइगर रिजर्व लोकेटेड है छत्तीसगढ़ के अंदर। दूसरा, Satpura tiger reserve Pachmarhi biosphere reserve का एक हिस्सा है। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है पशुपतिनाथ टेम्पल के बारे में। तो पशुपतिनाथ टेम्पल को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, ये एक शैवाइट टेम्पल है जो कि नेपाल में लोकेटेड है। दूसरा, ये जो टेम्पल है दोस्तों इसको डिजाइन किया गया है Nagara style of temple architecture में। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों गलत हैं।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे हाथी कम्युनिटी के बारे में पूछा गया है। तो हाथी कम्युनिटी को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, अगेन बताना है कौन सा सही है। पहला, ये जो कम्युनिटी है ये आज के समय पर हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के बॉर्डर वाले रीजन्स में रहते हैं। दूसरा, इन ये जो है गवर्न किए जाते हैं अपने एक ट्रेडिशनल काउंसिल के माध्यम से जिसको बोलते हैं खुम्बली। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों के दोनों गलत हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे सारे के सारे क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों ने मैक्सिमम क्वेश्चंस को बिल्कुल सही सही अटेम्प्ट किया होगा। अब एक एक करके सभी क्वेश्चंस के आंसर्स मैं आपको बताने वाला हूँ। आप इसको चेक करना, मैच करना, देखना कितने सही किए और कितने गलत किए और अपना स्कोर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल मत भूलना। तो आखिरी क्वेश्चन से आंसर को देखना शुरू करेंगे। यहाँ पे पूछा गया था हाथी कम्युनिटी को लेकर बताओ दो स्टेटमेंट्स इनमें से कौन सा सही है। तो ऑप्शन नंबर सी दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स यहाँ पे करेक्ट हैं। आप दोनों सही है तो समझाने की जरूरत नहीं है, पता ही है आपको। हाँ बिल्कुल, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के बॉर्डर रीजन में ये लोग रहते हैं। दूसरा, एक ट्रेडिशनल काउंसिल है खुम्बली, उसके थ्रू ये गवर्न किए जाते हैं। फिर आपसे पूछा गया पशुपतिनाथ टेम्पल को लेकर बताओ दो स्टेटमेंट्स है कौन सा सही है। केवल पहला वाला सही है, दूसरा वाला गलत है। क्यों? बिल्कुल एक शिव टेम्पल है जो कि नेपाल में लोकेटेड है। दूसरा क्यों गलत है? क्योंकि दोस्तों ये ना नागरा स्टाइल नहीं, पगोड़ा स्टाइल आपको बताया था, नेपाली पगोड़ा स्टाइल में दोस्तों ये तैयार किया गया है, तो इस वजह से सेकंड स्टेटमेंट गलत है। Option number A one only is the correct answer. फिर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया सतपुड़ा टाइगर रिजर्व को लेकर बताओ दो स्टेटमेंट है कौन सा सही है। क्या ये छत्तीसगढ़ में लोकेटेड है? नहीं, छत्तीसगढ़ नहीं, मध्य प्रदेश में लोकेटेड है। तो पहला स्टेटमेंट हो जाता है गलत। दूसरा, ये जो है पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व का एक हिस्सा है। जी बिल्कुल, यहाँ पर यह बिल्कुल सही उत्तर है। तो option number B two only is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया था आईबू वोल्केनो हाल ही में न्यूज़ में है, ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, इंडोनेशिया के अंदर में एग्जैक्टली ये लोकेटेड है। ठीक है, तो ये था हमारा सारा आर्टिकल्स का डिस्कशन। अब चलिए आते हैं और वीडियो को एंड करते हैं पहले प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन के साथ में। तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया था अग्नि फोर मिसाइल को लेकर कि बताओ तीन स्टेटमेंट है, इन तीनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो इसका सही उत्तर है option number A one only. क्या है कि अग्नि फोर मिसाइल दोस्तों एक सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, यानी कि सतह से सतह तक मारने वाली है। ठीक है, बाकी जो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट है ये गलत है। और ये गलत क्यों है? क्योंकि आपको पता है कि जो अग्नि फोर मिसाइल है ये दो स्टेज वाली सॉलिड फ्यूल मिसाइल सिस्टम है, जो कि एक टन न्यूक्लियर वॉरहेड को लेकर चल तो सकती है, लेकिन ये पिछहत्तर सौ किलोमीटर नहीं दोस्तों, इसकी रेंज है केवल और केवल चार हज़ार किलोमीटर की, ना कि सात हज़ार पाँच सौ किलोमीटर की। तो थर्ड वाला स्टेटमेंट ऑटोमेटिकली हो जाता है इनकरेक्ट, समझ गए। और यहाँ पर यह सेकंड वाला भी हमारा इनकरेक्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि जैसे मैंने बोला ये सॉलिड फ्यूल सिस्टम है, ना कि लिक्विड प्रोपेलेंट पर काम करने वाला। तो इस वजह से हमारा सेकंड थर्ड गलत, पहला वाला सही। तो ये था डिस्कशन, आई होप आपको मज़ा आया होगा, बहुत सारी जानकारी आपको दोस्तों यहाँ पर मिली होगी। बाकी आप लोग क्या अपनी राय देते हो, क्या हमें यहाँ पर चेंजेस करने चाहिए, किस तरीके से डिस्कशन करना चाहिए। कल से ये जो दोनों वीडियोज़ हैं इन दोनों को मैं सेपरेट कर दूंगा, तो आपके सेपरेटली अपलोड होंगे, इंडियन एक्सप्रेस वाला और The Hindu वाला दोनों अलग अलग, ठीक है। लेकिन The Hindu वाले में दोस्तों हमें इस तरीके से पैटर्न चेंज करना पड़ेगा। अब इसमें हम यार कुछ नहीं कर सकते ना, बताओ आप लोग बताओ क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते। अब यहाँ पे अगर मैं फिर भी वही पैटर्न अपनाता हूँ एक वार्निंग के आने के बाद में भी, तो एक रिस्क हो जाएगा।
फिर वो लोग यहाँ पे दोबारा से स्ट्राइक दे देंगे और अकाउंट में सेकंड स्ट्राइक ऐड हो जाएगा तीन में से, फिर बचेगा एक स्ट्राइक, गलती से वो भी आ गया तो फिर यहाँ पर चैनल ख़त्म, ठीक है। इसलिए यहाँ पर आप लोगों की सपोर्ट की रिक्वायरमेंट है, आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा, जैसा हम लोग चल रहे थे वैसे चलते रहेंगे, वीडियोस और ज़्यादा बेहतर रहेंगी। आप कल वाले वीडियोस, परसों वाले वीडियोस, आगे के वीडियोस में एक बहुत बड़ा चेंज दे सकते हो, बदलाव देख सकते हो। अभी फ़िलहाल ये जो नोटिफिकेशन है मेरे पास में, ये मॉर्निंग में आया था, तो दोस्तों यहाँ पे इस वजह से मैं ज़्यादा चेंजेस नहीं कर पाया, ज़्यादा कुछ इंक्लूड नहीं कर पाया, लेकिन कल से यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें सेपरेटली कंडक्ट की जाएंगी जैसे हो रही थी, ठीक है। नाउ इसी के साथ मैं करता हूँ हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।